आप देख रहे हैं SKK News प्रदेश सरकार की इस मामले में कोई भूमिका होने से इंकार कर दिया जलान में सपा की कुटान ब्लाग प्रमुक के खिलाब भाजपार समर्थेत प्रत्याशी द्वारा अविस्वास प्रस्ताव जारी किया गया जिसके बाद भाजपाईयों द्वारा 20 सड़क पर जस्ट मनाते हुए जमकर फाइरिंग की गई जिससे इलाके में दह्शत पहल गई वहीं जब फाइरिंग का वीडियो शोशल मीडिया में वाइरल हुआ तो पुलिस प्रसाशन ने मामले को संग्यान में लेकर अक्यात लोंगों के खिलाफ मुकत में दर्ज कर लिया साथ ही उनके असलों को निजस करने की कारवाही भी शुरू कर दी पिजनौर के बाला वाली रोड पर तेजरफताल बस और बाइक की आपस में टक्कर हो गई जिसके बाद पस अन्यंतर धोकल सड़के नारे एक गड़े में जागिरी इस साथ से में बाइक सवारी की वर्क की मौके पर ही मौत हो गई वहीं बस में सवार तकरीवन 20 लोंग घायल हो गई जिनको पियस सी मंडावल भेजा गया जहां डॉक्टर के ना मिलने पर घायल यात्रियों को जिलाज पतल भेज दिया गया इस दोरां सीयों ने घटना इस तल पर पहुंच कर घटना का जाय जा लिया बागपत में एक बेबस मा पियम मोदी से आर्थिक साहता की गोहर लगाती होई नजर आई दरसल इस मां का बेटा किटनी और लीवर की बिमारी से ग्रस थे जिसके इलाज के लिए यहमा अपना सब कुछ बेच चुकी है उसके बाब जूद भी बेटे के इलाज के लिए डॉक्टरों ने 10 लाग रुपए के खर्च की बात कही है जिसकारण ही महिला ने पी-म से 10 लाग की आर्थिक साहता की मांग करते हुए मदद ना मिलने पर अपनी किटनी बेचने की जिला प्रिशाशन से अनुमती भी मांगी है बाब पत में राष्टिय क्रिमी दिवस के उपलक्ष में नगर के अरवाचीन हाई स्कूल में छात्र जात्राओं को पेट के कीड़े मारने के लिए दवा खिलाई गई इस मौके पर डॉक्टर सोनल धामा ने बच्चों को सच्चता के विशाय में भी विस्तार से बताया वहीं वित्याले प्रभारी पिंटू तेवर्थिया ने इस कारिक्रम में पूर्शायोग किया बागपत में व्यादी करनिया डिग्री कॉलेज ने अपना 21 वार्शी को सब दूमधाम से मनाया इस अब सब्र मुख्यातिती के रूप में MTH मसालों के चेर्मेन धर्मपाल का कॉलेज की प्रवन समीती द्वारा भविस्त वागत किया गया वहीं कारिक्रम में बाद सब्रशती की वंदना के बाद कई सांस्क्रित कारिक्रम भी पेश किये गए मेर्ता में सीम अनपुर्णा रसोई योजना के तहट जीवन संबल चैरी टेबल ट्रस्ट की ओर से स्मार्ट फूड वेन का शुभारम किया गया इस मौके पर चेर्मेन ने बताए कि एक अच्छी योजना है जिससे जरूत मंदों और गरीबों सहित करियात्रियों को इसका फायदा मिलेगा बता दे कि इस स्मार्ट फूड वेन द्वारा नगर में नियर जगोबर पांच पर में नाश्टा और आट पर में भोजन कराया जाएगा गेडि में अविस्तित बाबा ज़ारकंठाम मंदिर में एक मेले का आयवजिन किया गया जहाँ को डरमा सांसथ और जमुआ विदह tuna के बाबा भुलेनाथ की पुजा अर्चनाकर मेले का उदगाटन किया वहीं मेले में आये भक्तों में शिवरात्री के मौके पर बाबा भुलेनात और मा पारवती के विवाबंधन के मंजन को देखने के लिए खासा उच्छा देखा गया इस मौके पर सांचत ने जानकारी देते हुए बताए कि जहारकन प्रदेश का नाम इसी वंदिय के नाम पर रखा गया है